Hello friend, this is Ashish Rawat, welcome to I T Tech Education. Friends, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कैसे gmail account को outlook के साथ configure कराया जाता है। gmail में को outlook में configure कराने के लिए हमारे पास कुछ चीज़ें होनी चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास एक gmail account होना चाहिए, उसमें पॉपअप की सेटिंग इनेबल होनी चाहिए। दूसरा, हमारे सिस्टम पे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का outlook इंस्टॉल होना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड, हम सीखते हैं। पहले आप अपनी मेल आईडी को ओपन कर लीजिए ताकि हम उसकी सेटिंग में जाके पॉपअप की सेटिंग को इनेबल कर सके।
फ्रेंड, सबसे पहले मैं gmail account पे जाऊंगा अपने। यहाँ पे मैंने मेल आईडी लॉगिन कर रखी है ऑलरेडी, तो मैं उसकी सेटिंग में जाता हूँ। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन नज़र आएगा forwarding and popup I M A P, इस पर क्लिक करूँगा। यहाँ पे enable popup for all mail को सिलेक्ट करूँगा। उसके बाद when message are access with popup keep Gmail copy in the box को सिलेक्ट कर लूँगा ताकि मेरे सारे मेल का डाटा gmail और outlook दोनों जगह पे सेम रहे, और सेव चेंज को सिलेक्ट करूँगा ताकि सेटिंग सेव हो जाए। उसके बाद मैं outlook ओपन करता हूँ, इसको नेक्स्ट करूँगा, येस पे क्लिक करके नेक्स्ट करूँगा। उसके बाद मैं ये your name पे यूज़र का नेम एंटर कर देता हूँ। ऑलरेडी मेरे पे एक यूज़र की मेल आईडी है तो मैं राजेश नाम एंटर करता हूँ यूज़र का नेम। उसके बाद मैं मेल आईडी को कॉपी कर लेता हूँ अपने gmail से। यहाँ से मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ ताकि मेरी मेल आईडी में कोई लिखने में कोई मिस्टेक ना हो पाए, कि मेरी मेल आईडी मुझे करेक्ट एंटर करनी पड़ेगी। यहाँ से मैंने कॉपी कर लिया तो एंटर यहाँ पे कर देता हूँ और पासवर्ड मैं अपने gmail का यहाँ पे एंटर करता हूँ। रीटाइप पासवर्ड में सेम पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट करता हूँ। तो यहाँ पे मेरा नेटवर्क सेटिंग पास हो गई है, कनेक्शन इस्टेब्लिश हो चुका है और मेल आईडी चेक कर रहा है सर्वर पे, ये भी पास है। और log on to server and test email message select भी पास हो गया है। इसके बाद मैं फिनिश कर दूंगा। तो इसके बाद मेरा gmail का अकाउंट मेरा outlook से configure हो जाएगा। तो यह इसे मैं ऑलवेज वाला हटा देता हूँ और इसे यस कर लेता हूँ। ये पूछ रहा है प्राइवेसी मैनेजर आ रहा है रीस्टार्ट करने के लिए बोल रहा है outlook, मैं यस कर लेता हूँ। एक बार outlook मेरा रीस्टार्ट होकर ओपन हो जाएगा और मेरी सारी मेल यहाँ पे आने लग जाएगी। आप इनबॉक्स में देखेंगे मेरे सारी यहाँ पे मेल आने लग गई है। जो गूगल से मुझे दो मेल आई थी वो सारे यहाँ पे आ गई है और माइक्रोसॉफ्ट से भी एक मेल मेरे को यहाँ पे आई है।
फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपने सीखा कि कैसे gmail account को outlook के साथ configure किया जाता है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी बनाई हुई वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए क्योंकि सब्सक्राइब करने से आपको मेरी बनाई हुई वीडियो की अपडेट ऑटोमेटिकली मिलती रहेगी। Thank you for watching this video.